Sakhi Saheli.
Sakhi Saheli सुनने वाली सभी सखियों और सभी श्रोताओं को Sangeeta Shrivastava.
और बुआ का नमस्कार नमस्कार नमस्कार।
नमस्कार। हाँ बुआ जी देखिए जब कुछ पता नहीं होता है तो कितनी कौतूहल होती है ना कि हम्म, क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है आज।
हाँ। हाँ। जैसे हमें समझ नहीं आ रहा तुम क्या?
हाँ तो वैसे तो फेसबुक पे तो अब सब चला जाता है तो कुछ कहने की बात नहीं लेकिन हमारे बहुत सारे श्रोता हाँ रेडियो से भी जुड़े हुए हैं तो हाँ।
नहीं नहीं, हमारे श्रोता देखो। जी केवल रेडियो से ही जुड़े हैं और वो सिर्फ बातें सुनते हैं क्योंकि बहुत सारे श्रोता ऐसे हैं ना संगीता बिटिया जो अपना काम कर रहे होते हैं जैसे कपड़े सिल रहे हैं कोई साड़ी बुन रहे होते हैं कुछ घड़े आदि बना रहे होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
अरे घड़े से याद आया।
हम्म।
चलो आज चलते हैं ना वो दिन याद करते हैं जब हम मिट्टी के घड़े और सुराही से पानी पीते थे। हम्म?
हाँ जी और साथ साथ जाती भी थी जहाँ जाते थे।
<laughs> साथ में जाती थी यहाँ तक कि बहुत छोटे हम थे नर्सरी स्कूल में पानी की कुछ किल्लत हुई तो बहुत छोटी सी सुराही जिसको कहते हैं ना दो अंजलि में ऐसे आ जाए ऐसे हम लोग पकड़ के लेके जाते थे और उसके ऊपर सफ़ेद रंग का महीन सा मतलब दो दोहरा कपड़ा अम्मा बाँध देती थी।
हाँ। हम्म। मलमल की तरह का।
हाँ मलमल का कपड़ा बाँध देती थी क्योंकि ढक्कन वगैरह कैसे लगाएँगे? तो क्योंकि उसी से पीना रहता था तो हम लोग छोटे छोटे थे लेकर जाते थे।
जी जी। हाँ।
और वो छोटी सी सुराही जो आज एक लोटे के बराबर होगी इतनी भारी लगती थी कि पूछो मत।
हम्म। हाँ जी जी।
<laughs> तो चलो वो दिन याद करो में हम बात करेंगे मिट्टी के घड़े और सुराही की।
और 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 भी कहीं चलेंगे बुआ जी?
हाँ बिल्कुल आज पर्यटन का दिन है तो तुम हमसे पूछ रही हो कि बता रही हो ये बताओ।
नहीं हम ये बता रहे हैं और यमुनोत्री की बात आज करेंगे क्योंकि जी जी क्योंकि गंगोत्री के बारे में तो बहुत सारी जानकारियाँ होती हैं लेकिन यमुनोत्री के बारे में आज जानेंगे।
<laughs> जी। जी हाँ वहाँ चलेंगे। जी। और अंक विलास हमने शुरू किया है कार्यक्रम, ये दो तीन दिन का है और अंक विलास में आज अंक छः की बात करेंगे। और तुमने यमुनोत्री की बात कही, गंगोत्री की बात कही तो गंगा दशहरा आने वाला है और उससे जुड़ा हुआ पर्यावरण जो है वो क्या है? गंगा दशहरा हम क्यों मनाते हैं? थोड़ा सा तो लेंगे, लेकिन गंगा जी के पीछे जो भगीरथ प्रयास हुआ था और क्यों उसको स्वच्छ रखना इतना ज़रूरी है, ये याद करना बहुत ज़रूरी है कि कितना भगीरथ प्रयास जिसको एक मुहावरा बन गया, लोकोक्ति हो गई।
हम्म। जी जी। हम्म।
लेकिन आज एक और बड़ा ख़ास दिन है।
हम्म।
हम्म क्या? ये सिंदूर लगा के आई हो तो पता तो चल रहा है ना कि भाई वट सावित्री की पूजा की गई है, बरगदाई की पूजा की गई है अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम से कहा जाता है और बरगद के वृक्ष की पूजा आज की है और मंगल कामना की है।
हाँ हाँ। जी जी।
आ, हमारी जो बहनें हैं बहुरिया लोग हैं, बिटिया लोग हैं, उन सबने मौली बाँध के और एक अपने लंबे सुहाग की जो है आ, कामना करके ये पूजन जो है वो संपन्न किया है।
हम्म। जी जी। और जी और देखिए भारतीय संस्कृति में भी तो कुछ ऐसा ही है बुआ जी कि देखिए जहाँ वट सावित्री की बात होती है या गंगा जी की पूजा की बात होती है या यमुना जी की बात होती है तो नदियों की बात करें, जल की बात करें या फिर हम वृक्षों की बात करें तो ये हमारे जीवन, हमारे पर्यावरण के लिए बहुत बहुत ज़रूरी हैं।
क्यों किया है? हम्म। जी। जी। हम्म।
तो ये जो त्यौहार होते हैं, ये जो जल की साफ़ सफाई की बात होती है, नदियों की साफ़ सफाई की बात होती है, तो ये भी पूरी तरह हम ही से जुड़ा हुआ है।
जी। हम्म।
तो आने वाली पीढ़ी के लिए भी हम थोड़ा कुछ संजोहें, इस बात को हमेशा सोचना और समझना और इसके पीछे काम भी करना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल सही बात है, यही तो हम भी कह रहे हैं कि भाई जब हम आज हमें जब पूजा करना है तो ज़ाहिर है फिर हम तलाशते हैं, देखते हैं कि कहाँ कहाँ बरगद का वृक्ष है और बरगद के वृक्ष की अपनी बड़ी खासियत है कि उसकी जड़ें जो पुनः ज़मीन में जाती हैं और फिर से उगती हैं और विशाल होता जाता है और खूब घना हो जाता है और किस तरीके से कितने पंछियों का आश्रय गृह होता है और उसके संग संग ज़ाहिर है कि हम भी तब तलाश करते हैं तो संगीता बेटी आज के दिन लगता है कि बहुत कम हो गए वृक्ष, है ना?
हाँ। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म, जी बिल्कुल।
है? और आज की याद करके कहीं अगर कटने वाला होता है तो हम उसे पकड़ कर खड़े हो जाते हैं, अरे नहीं नहीं हम कैसे पूजा करेंगे, इसको रहने दो भाई, है ना?
हाँ। हाँ, बिल्कुल। और वहाँ पर जो साफ सफाई होती है, जैसे अगर अब आज तो वट सावित्री है बुआ जी, लेकिन जहाँ तक छठ की भी बात होती है देखिए, तो वो जगह जो होती है वहाँ हम लोग जाकर देखते हैं कि भाई वो साफ सुथरी है कि नहीं है, नहीं तो फिर उसको उस हिसाब से साफ सफाई करके और पूजा के लायक बनाया जाता है।
जी। जी। हाँ। हम्म।
अच्छा, एक नियम की भी जहाँ तक बात होती है तो हमारे जो तीज त्यौहार होते हैं उनमें नियम भी एक तरह से देखा जाए तो सिखाया जाता है, जो हमारे जीवन में बड़ा ज़रूरी होता है, क्योंकि कुछ खास तरह की चीज़ें होती हैं, प्रसाद वगैरह होता है।
हाँ। जी। हाँ, पूड़ी है, गुलगुला है और जो उसकी सूंघें होती हैं, बीज जैसा जिसको बोल सकते हैं, जिससे कि छोटा सा होता है ना, बिल्कुल तिकोना सा चने जैसा, उसको निगला जाता है और कहते हैं कि स्त्रियों की बीमारी के लिए जो है ये बहुत सहायक है, यानी कि पौष्टिक चीज़ है और इससे बहुत सारी बीमारियां अपने आप दूर हो जाती हैं।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सब परंपराएं बनी हुई हैं और सबसे बड़ा तो यही है कि भाई हम उसको बचाएंगे और सामने के सामने हमें जो हरियाली देता है और ऑक्सीजन देता है वो तो है ही।
हम्म। हम्म।
हाँ, ऐसे ही गंगा दशहरा के बारे में हमारे साथी ने लिखा है, गंगा दशहरा और पर्यावरण, इसमें गंगा के धरा पर अवतरण की कहानी है। आज के दिन से पूर्व के नौ दिवसों में से इसके आयोजन गंगा के तटीय क्षेत्रों में किया जाता है। इसमें गंगा स्नान, ध्यान और दान की प्रक्रिया है। इसमें कृत पापों का क्षरण होता है। इन कृत्यों के पीछे हमारी श्रद्धा जुड़ी होती है। हम अपने को और अधिक पवित्र बनाए रखने में समर्थ होते हैं। तो अपने को तो पवित्र बनाए रखने में समर्थ होते हैं, लेकिन संगीता बिटिया आज का दिन जो मनाया जा रहा है गंगा दशहरे की अगर हम बात कर रहे हैं तो वो तो है ही कि गंगा जी जो हैं आई थी इतने प्रयास के साथ, इतने लोगों को जीवन दान देने के लिए, तो उनकी स्वच्छता सफाई रखना तो हमारी धर्म है, कर्म है, सब कुछ है।
हम्म। हम्म। जी, जी। हम्म। जी, बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
हा?
जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
<laughs> जी जी कर रही हो तुम बस।
हाँ, और कई जगह पे बहुत सारी जगहें जो भारत की अलग-अलग जगहें हैं बुआ जी, वहाँ पर अलग-अलग तरीके से ये पर्व भी मनाया जाता है एक तरह से।
जी। हम्म।
और जहाँ तक बरगदाई की पूजा की आज बात है तो अलग-अलग जगहों में भी बरगदाई की पूजा होती है।
जी। हाँ।
वैसे ज़्यादातर अगर देखा जाए तो उत्तर भारत की तरफ ये ज़्यादा देखा जाता है ये पर्व।
हाँ।
तो म, जो इसमें जो महिलाएँ होती हैं वो एक साथ मिल करके जब एक जगह पर जाती हैं तो वो भी एक म, कहते हैं ना कि एक हाँ उत्सव जैसा हो जाता है और एक कहीं ना कहीं उसमें एक मैसेज एक अ, बात भी जाती है कि भाई अ, किस तरह से मिलजुल करके अ, म, जो है हाँ और संस्कृति को अ, भी ये सारी चीज़ें जो है वो आगे ले जाने में काम आती हैं।
हाँ। उत्सव जैसा हो जाता है ना। हमें रहना है। जी।
जी।
और मिलजुल के जब बात आती है तो ज़ाहिर है कि दो दिन पहले से आप इंतज़ार करते हैं लोगों से, जहाँ आपने बहुत दिनों से बात नहीं की होगी उनसे भी बात करते हैं, अरे भाई चलना है पूजा करने, कितने बजे चलोगी, कितने बजे चला जाए, तुमने क्या तैयारी की है। और फिर कहीं ना कहीं ये भी रहता है कि थोड़ा सा अच्छे कपड़े पहन लिए, नथवत पहन ली, तैयार हो गए, गहना जो रखा था बहुत दिनों से अंदर वो भी निकाल कर पहन लिया कि लगता है कि चलो आज तो सोना धारण कर लिया जाए, है कि नहीं, है?
हाँ। जी, जी, जी। हाँ, हाँ, बिल्कुल, ख़ास मौके होते हैं जिसमें धारण किया जा जा सकता है और जाता है।
हाँ। और पुरानी चूनर निकलती है, जो ओढ़नी जो ओढ़ते हैं वो कभी-कभी लोग अगर नया बहुत अच्छा कपड़ा नहीं है तो अगर ओढ़नी ओढ़ ली तो सारा श्रृंगार पूरा हो जाता है, है कि नहीं?
हाँ, तो ये मेल बड़ा गज़ब का होता है कि भई बरगदाई की पूजा एक तरफ है, जहाँ वृक्ष को हम अ, म पूजते हैं, वहीं दूसरी तरफ गंगा जी हैं, जमुना जी हैं जिनकी पूजा होती है।
हम्म। जी।
तो जी।
हमारे साथी ने लिखा है कि जेठ माह में आने वाले सभी त्योहारों का विशेष महत्व है। इस माह में वट सावित्री व्रत, शनि जयंती, अपरा एकादशी जैसे बड़े पर्व आते हैं। इन्हीं में से एक गंगा दशहरा। ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि के दिन गंगा दशहरा मनाया जाता है और इन्होंने लिखा है कि बेहद शुभ माना जाता है। इस दिन गंगा नदी पर विधि विधान पूजा अर्चन किया जाता है। बिल्कुल सही बात है। मोक्षदायिनी गंगा जो है इनको स्वच्छ रखना बहुत ज़रूरी है। और यही हमारे साथी ने लिखा है कि गंगा दशहरा के दिन यमुना नदी की पूजा भी की जाती है और पतंगबाजी के कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। भक्त मथुरा, वृंदावन, बटेश्वर जैसी जगहों पर यमुना में पवित्र डुबकी लगाते हैं, तरबूज और खीरे का प्रसाद चढ़ाते हैं, लस्सी, शरबत, शिकंजी जैसे पेय वितरित किए जाते हैं।
हुँ। हुँ, तो ये तो सेहत की भी बात हो गई ना बुआ जी, क्योंकि गर्मी जो है वो बहुत ज़्यादा जब वट सावित्री की पूजा पूजा होती है तो गर्मी अपने चरम पर होती है।
हम्म बिल्कुल। हाँ।
तो इस तरह के जो अ, पेय होते हैं या चाहे गंगा जी की पूजा की बात हो या फिर वट सावित्री की बात हो, तो अ, जो है वो राहत पहुँचाते जब भी हुँ।
हम्म। हाँ। तो क्या कहा जाए गंगा जी से, क्या कहा जाए, क्या कहा जाए बरगद जी से, क्या कहा जाए, और इन सब का कितना सम्मान किया जाए, कितनी पूजा की जाए, सब कुल मिलाकर यही बातें आती हैं। हम्म।
हुँ, और फिर एक के बाद एक हाँ।
और हमारे वैसे एक साथी ने एक बात और कही है कि भाई आज के दिन बहुत सारी डालियाँ तोड़ी गई हैं, घर में लोग गमले में उसको खोस के पूजा कर रहे हैं। बात आपकी बिल्कुल सही है, लेकिन कम से कम हम पेड़ तो बचाएंगे ना।
हुँ।
थोड़ी सी एक डाली और बरगद में बहुत ज़्यादा क्षमता होती है, लेकिन फिर भी हमें ख्याल रखना चाहिए कि जहाँ पर पेड़ है वहाँ जाएं, वहाँ जाकर पूजा करें और मिलकर करें तो उसका आनंद अलग आएगा।
हुँ। हुँ।
और पेड़ के नीचे बैठने की जो शीतल छाँव है उसका मज़ा लीजिए।
जी, जी।
हम्म, तो अच्छा।
आलस्य भी थोड़ा-सा खत्म हो जाएगा, अच्छा भी लगेगा, बातें भी होंगी साथ में बुआ जी।
हाँ, वहाँ की जगह साफ़ की जाती है, फिर पूजा की जाती है।
हाँ। हाँ।
खैर चलो चलते हैं, ज़्यादा छक्का पंजा मत करो।
जी।
हाँ, क्योंकि छः पाँच बहुत किया जाता है।
जी।
छक्का पंजा जो होता है वो उसमें भी होता है।
हाँ।
कुछ लोग कहते हैं भाई छत्तीस का आंकड़ा जो है उसमें भी छः के अंक जो हमें दिखाई देता है, तीन और छः का महत्व है।
हुँ।
लेकिन हम आज बात कर रहे हैं छः की बात।
हुँ।
इसमें जो षटकोण आता है वो छः कोण उसमें होते हैं, वही षटकोण होता है, है ना।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो बहुत सारी बातें क्या लिखकर भेजी हैं?
हमारे श्रोताओं ने भी बहुत सारी बातें लिखी हैं। हाँ, छः को लिख करके भेजा है बुआ जी। अलग अलग इन्होंने लिखा है कि अ, क्रिकेट मैच में छः अंक का बहुत बड़ा महत्व है।
हम्म।
आखिरी बॉल पर छक्का मारकर भारतीय बल्लेबाजों ने भारतीय टीम को दर, न, जो जीत दर्ज होती है और घरों में नवजात शिशु पैदा होने पर जो अ, लोग हैं वो आते भी हैं, गीत भी गाते हैं और हाँ हाँ छठी होती है उसमें, और तो लंबी उम्र की दुआएं भी मांगते हैं।
जी। छठी होती है जो। हम्म छठ।
और रोज़मर्रा की ज़िंदगी में वैसे देखा जाए तो छः अंक का इस्तेमाल आमतौर पर गिनती और माप के लिए आधार के रूप में किया जाता है।
हम्म।
और अ, माप जो है वो साठ यानी कि एक मिनट में साठ सेकंड, एक घंटे में साठ मिनट, हाँ, षटकोण और एक वृत्त में 360 डिग्री और अन्य व्यवहारिक अनुप्रयोगों में अक्सर दिखाई देता है।
उसमें भी छह अंक आता है इनका कहना है ना? जी तो इसी तरीके से अगर हम बात करें तो भारतीय संगीत शास्त्र की ऋतुओं से जो है आ, सीधा संबंध रखते हैं और ये छह राग निर्धारित किए गए हैं जो कि ऋतुओं से संबंधित है है ना?
हम्म।
ऋतु राग के नाम जो है वो हैं भैरव, वसंत, हिंडोल, दीपक, मेघ, मालकौंस और ये छह जो है प्रधान राग जो है सामूहिक रूप से षटगण कहलाते हैं, षट राग कहलाते हैं, यानी छह राग कहलाते हैं।
हम्म। हम्म।
अब बात होती है कि छह फिर ऋतु कौन सी है?
हम्म।
है कि नहीं? ऋतुएं भी तो छह हैं, उसी आधार पर तो ये छह राग हैं।
हम्म और छः होता लिखने में भी तो जो हिंदी का लिखते हैं छः बुआ जी, तो वो भी कुछ उसी तरह से होता है।
हम्म। क्या?
छः जैसे छः लिखते हैं उसी तरह से छः, उस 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 हिसाब से ही कुछ उसमें उमड़ घुमड़ होती है, है ना।
हाँ। हाँ।
तो तीन अगर उसके आगे रहे तो वही अंक जो होते हैं वो तिरसठ बन जाते हैं, यानी कि छः और तीन दोनों सामने सामने, यानी वो दोस्ती की बात कह रहे हैं।
जी। हम्म।
और यही अ, हाँ।
बिल्कुल सही बात है, हमने 36 की बात की थी, 36 के आंकड़े की बात की, तुमने तिरसठ के आंकड़े की बात की और बिल्कुल सही बात है कि इस तरीके से ख्याल रखा जाता है।
<laughs> जी। हाँ।
और बहुत सारे त्यौहार जो आते हैं वो छठ के दिन आते हैं। हम त्योहारों की बात करें तो चंद्रमास की भाद्र कृष्ण पक्ष की हलधर षष्ठी जो होती है, जिसको हर छठ भी कहते हैं, और कार्तिक शुक्ल पक्ष की सूर्य षष्ठी उल्लेखनीय है।
हम्म।
वर्ष के अर्ध भाग में जो छः महीना होता है तो उसको छः मास कहते हैं, तो उसको छः मासा भी कहते हैं ना।
हम्म। हम्म और भारतीय जो संगीत शास्त्र में ऋतुओं का जो सीधा संबंध रखने वाले छह राग हैं वो भी जो आपने बताए वो भी अलग अलग हैं, जैसे अ, हिंडोल और दीपक वगैरह है।
जी। लेकिन भाई उससे पहले तो ऋतुएं बता दी जाएं, है ना।
हम्म। हम्म हम्म ऋतुएं हाँ।
बिल्कुल छह ऋतुएं हैं और ये जो ऋतुएं हैं वो है शिशिर, बसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद और हेमंत।
हम्म।
तो ये अलग अलग जो ऋतुएं हैं ये आती हैं। फिर जीवन में दुख के कारक बताए गए हैं और उन्हें उर्मी कहा जाता है और ये उर्मियां हैं भूख, प्यास, जरा, मृत्यु, शोक और मोह।
मोह।
जी हाँ,
हम्म जी जी। तो ये सारे जीवन के दुख हैं जो कारक होते, तो यानी कि छह अंक का जो है वो काफ़ी महत्व है।
अलग अलग ढंग से महत्व है।
जी जी। और ईश्वर की प्रभुता को भी कुछ इस तरह से जोड़ा गया है कि छह ऐश्वर्यों से पूर्ण मानी जाती है। और वैसे अगर देखा जाए तो भूगोल, साहित्य और संस्कृति में ऋतुओं की बड़ी प्रभावशाली भूमिका रही है। और अम, कहते हैं ना कि सीत से सिरानो भानु, इस तरह का कुछ है।
हम्म। हम्म।
दक्षिण में भागुजात और ताही आँच के सहारे अजहु रहत है। तो इस तरह से कुछ न कुछ उम, जो है छह का हम्म हम्म हम्म।
क्योंकि ये कहा गया, नहीं नहीं, ये इसलिए कहा गया है, जैसे तुमने अभी पढ़ा ना, सीत से सिरानो भानु, दक्षिण से भागो जात, ताही आँच के सहारे अजहू रहत है।
हाँ। हम्म।
यानी कि ये जो उत्तरायण होता है ना सूर्य, उत्तरायण के छः मास सूर्य मध्य मार्ग के उत्तर की ओर झुक कर चलता है और दक्षिणायन में छः महीने दक्षिण की ओर अवनत होकर चलता है।
हम्म।
ये जाड़े के दिन होते हैं और इसीलिए ये कहा गया है। ये जो अभी तुमने पढ़ा वो दोहा इसीलिए है।
जी, जी, जी। हाँ।
और हमारे बहुत सारे साथियों ने अलग अलग बातें लिखी हैं। जैन दर्शन के अनुसार तीन लोक में कोई भी कार्य ये छह द्रव्य के बिना नहीं हो सकता। इसमें लिखा है जीव यानी आत्मा, धर्मास्तिकाय यानी मोशन, अधर्मास्तिकाय रुकाव और पुद्गलादिस्काय मेटर और आकाशास्तिकाय स्पेस और काल यानी समय। तो ये बात हमारे साथियों ने लिखी है।
हम्म।
हमारे साथियों ने और भी बहुत सारी बातें लिखकर भेजी हैं। हमारे यहाँ जब बच्चे पैदा होते हैं तो छठी का महत्व है। भगवान कृष्ण की श्री राम की छठी होती है, उस दिन का कोई चावल बच्चे की माँ को बहुत फ़ायदेमंद होता है, ऐसा हमारी दादी नानी कहा करती थी। वैसे भी बहुत परेशान होने पर यही कहा जाता है कि भाई छट्टी का दूध याद दिला देंगे। पर यह कैसे हो सकता है कि छः दिन के बच्चे को छट्टी का दूध कैसे याद रह सकता है, भाई सोचने वाली बात है।
<laughs> कहा तो वही जाता है।
लेकिन छट्टी मनाई जाती है बड़े धूमधाम से।
जी, जी।
हम्म
हाँ, और वेद विद्या को वेदांग के नाम से शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, रस और ज्योतिष छह भागों में विभक्त किया गया है। सारा हिंदू दर्शन शास्त्र जो है वो उसी पर है।
हम्म जी बिल्कुल।
तो जो योग दर्शन है, कपिल के सांख्य दर्शन, पतंजलि के योग्य दर्शन, तो ये सारी चीज़ें भी उसी में आ जाती हैं।
हम्म।
तो बुआ जी बड़ा व्यापक सा एक असर है छह का।
हाँ, हमारे बहुत सारे साथियों ने बिल्कुल ऐसी ही व्यापक बातें लिखकर भेजी है। आज अंक विलास में छः की बारी है। वैसे आज की तारीख भी छः है, महीना भी छठा है और अभी समय भी दो बजकर छः मिनट हुआ है। मेरी बात कहूँ तो हम सभी भाइयों में मेरा नंबर भी छः है। गुजरात में सावन महीने में जन्माष्टमी से पहले रांधण छठ होती है। इस दिन पकवान, मिठाई और पूरे पूरी थेपला बनाए जाते हैं। क्रिकेट की बात करें तो हमारी टीम की ओर से जब छक्कों की बौछार होती है तब सामने वाली टीम के छक्के छूट जाते हैं।
हम्म, जी जी, योग मानव शरीर में छह चक्र होते हैं, ऐसा भी हमारे एक श्रोता ने लिखा है कि अंक विलास छह कुछ नया जानेंगे।
क्या बात है। हम्म।
हिंदू धर्म में छह का महत्व कई रूपों में देखा जाता है। छह ऋतुएं होती हैं, योग में मानव शरीर में छह चक्र होते हैं और पर्यटन में यमुनोत्री भी घूमेंगे, ये उन्होंने बिल्कुल साथ साथ ही लिख दिया है।
जी। हम्म। जी हाँ, और इन्होंने हमारे साथी ने ये भी लिखा है छः का अंक शुभता दर्शाता है। षष्ठी, जेठ मास की शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को मिथिला और बंगाल में जमाई षष्ठी या पहुना षष्ठी मनाया जाता है।
हम्म।
तो इन्होंने लिखा है कि बंगाली और मिथिला समाज का एक मुख्य त्यौहार है जहां घर में दामाद को बुलाकर नाना प्रकार के व्यंजनों उपहार से सत्कार किया जाता है, उनके सुख समृद्धि और स्वास्थ्य की मंगल कामना की जाती है। तो ये नियम है। क्या बात है, बड़ी अच्छी सी बात आपने बताई।
हम्म।
और छः अंक के अंकीय अर्थों में एक जिम्मेदारी लेने का लेना है, लिख रहे हैं। अंक छह अद्वितीय है क्योंकि ये व्यक्ति के पोषण और प्रेमपूर्ण गुणों से संबंधित है। अंक ज्योतिष संख्या छह वाले लोग जो होते हैं अपने आंतरिक चक्र के प्रति बहुत अधिक सुरक्षात्मक होते हैं और ताकत के रूप में कार्य करने के लिए लगातार तैयार होते हैं।
हम्म।
तो ये इन्होंने व्यक्तित्व की जो बात बताई है वो छः अंक वालों के लिए। अब छः अंक वाले जो होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? नहीं पता।
हम्म, ये तो फिर ज्योतिष ही बताएगा।
पंद्रह तारीख को जो पैदा होते हैं उनका अंक मूलांक कहते हैं छः होता है और जो छः तारीख को होते हैं वो तो होते ही हैं।
अच्छा। अच्छा।
ऐसे ही चौबीस को जो पैदा होते हैं चार और दो मिलाकर छः हो जाता है।
हाँ।
वैसे इस पर एक तो बड़ी मज़ेदार बच्चे की बात याद आ रही है।
अच्छा, अच्छा।
एक बच्चा स्कूल में गया, उसने घर आके जैसे एडमिशन हो गया, प्रवेश उसको मिल गया, जब एक दो, एक महीना लगभग गुजर गया और एक दिन रोता हुआ घर आया, रोता हुआ क्या गुस्से में था, उसने कहा हमें स्कूल में से नाम कटवा दो, हमें बिल्कुल पसंद नहीं है ये स्कूल।
हाँ। हाँ।
बोले क्यों, क्या हो गया?
हम्म।
माँ बाप परेशान, अच्छा खासा स्कूल है।
हम्म।
बोले ये क्या मतलब है, किसी दिन कहते हैं पाँच पाँच दस होता है, किसी दिन कहते हैं आठ दो दस होता है, तीसरे दिन टीचर कहता है सात और तीन दस होता है, एक दिन कहते हैं छः और चार दस होता है, तो ये क्या मतलब है, एक दिन कहते हैं नौ और एक दस होता है, तो ये स्पष्ट कर दो कि दस कितना मिलके होता है। <laughs> तो ऐसी समस्या भी बच्चों के सामने आती है।
जी। हम्म।
क्या बात है, जल की धारा मिट्टी के घड़े और सुराही। हमारे साथी ने लिखा है कि मिट्टी के घड़े की बात निराली, शीतल जल की इसमें महक निराली, गांव हो या घर का आंगन, धूप में तपते पीते हैं अमृत जीवन, शीतल जल तन को तर कर दे, मन को शांति सुकून भर दे। सांवला घड़ा साधारण सा दिखे पर अंदर इसके जादू सा बहे, सुराही में पानी Sakhi Saheli पर गीत सुहाना, छन छन बहता जैसे मधुर तराना, मिट्टी की महक गंध पुरानी, बचपन की यादें संग मस्तानी, सांसों में बसी मिट्टी की सौंध, इसमें छिपी हर एक रौंद, जिस हाथों ने इन्हें आकार दिया, सृष्टि का सौंदर्य उन्हें उपहार दिया, तो याद करो वो दिन, फिर से जियो, मिट्टी के घड़े का जादू फिर से पियो।
हम्म।
क्या बात
और देखिए एक और श्रोता ने लिखा है कि मिट्टी के घड़े और सुराही ये ग्रीष्म ऋतु के पुरातन फ्रिज हैं। इनमें सुराही डीप फ्रीजर का कार्य करती है। मिट्टी के घड़े और सुराही जल को शीतल करने में नए ही अपेक्षित हैं, अन्यथा ये पुराने होने पर शीत प्रक्रिया को नहीं कर पाते। इसलिए ग्रीष्म ऋतु में इनकी बिक्री बढ़ जाती है, क्योंकि ये नए मटके और सुराही के छिद्र ही वाष्पीकरण को सुचारू रूप से करने में समर्थ होते हैं।
करते हैं। हम्म।
और एक और श्रोता ने लिखा है कि कुएं की ठंडे पानी को कुएं की ठंडे पानी को मिट्टी की सुराही में रसोई के कोने में मिट्टी के फर्श पर ढक कर माँ रख दिया करती थी, जिससे पानी बहुत ठंडा और पीने में मिट्टी से बनी हुई सुराही की खुशबू भी इसमें आती थी, जिसे एक गिलास पानी पीने की जगह दो गिलास पानी पी लिया करते थे। और मिट्टी के पास तो मिट्टी का घड़ा अगर रखा जाए तो और भी ठंडा होगा बुआ जी।
हम्म। हम्म। <laughs> हमारे साथी ने लिखा है, पुराने समय में हमारे बचपन में फ्रिज नहीं हुआ करता था, तो घड़े या सुराही से पने का पीने का पानी रखा जाता था। घड़े के नीचे रेत कर रखकर ठंडा करते थे, पीने पर वही मज़ा आता था जो हमें आज फ्रिज देता है। गले शरीर में नुकसान भी नहीं होता था, तरावट मिलती थी। कहते हैं गर्मी में कुएं का पानी मिट्टी का घर सब ठंडा रहता है।
हुँ, क्योंकि ये जो मटका होता है या जी, जी, या सुराही होती है, तो इसमें जो म ठंडा होता है बुआ जी पानी, वो ना ही बहुत अधिक ठंडा होता है, ना ही कम होता है।
मिट्टी का घर हाँ। हम्म।
अ, लेकिन फ्रिज की जहाँ तक बात है, तो फ्रिज में तो बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है, फिर पीने के समय वो समझ में नहीं आता है कि भई कितना ठंडा होगा।
जी। हाँ लेकिन प्यास ही नहीं बुझती है, बल्कि यूँ कहें और हमारे साथी लिखते हैं कि मिट्टी के घड़े में पानी चैत्र नवरात्रि के बाद मिट्टी के घड़े खरीद कर आते थे और उसी में पानी रखा जाता था।
हुँ।
कहीं आने जाने के लिए लंबी मुँह वाली सुराही का प्रयोग किया जाता था। आजकल तो बहुत अच्छी अच्छी डिज़ाइनदार सुराही, घड़े, जग मिट्टी के आ गए हैं। बचपन में घड़े सुराही कितना बार पानी निकालते समय टूट जाया करते थे, बड़ी डांट पड़ती थी। नीचे बालू पुआल रखकर घड़े और सुराही को रखा जाता था।
हुँ।
सुराही बालू और मिट्टी के बने होते थे, इसमें पानी ज़्यादा ठंडा होता था। घड़ा सामने हमने भी रखा है, पर वो सुराही वाला आनंद नहीं है।
हुँ, लेकिन घड़े से ज़्यादा उसका ढक्कन भी सँभाला जाता था बुआ जी।
बहुत ज़्यादा।
<laughs> जी, उसकी जो करई होती थी, वो बहुत जल्दी टूट जाती थी और फिर ये होता था कि भाई 2-4 जो है वो अलग से लाकर रखी जाए ताकि एक टूटे तो फिर दूसरा लगाया जा सके।
सही है। हम्म। जी। जी।
और एक और श्रोता ने लिखा है कि मटकी तो अभी भी आसानी से मिल जाती है, अब तो टोटीदार नल और मटकियाँ मिलने लगी है, परंतु सुराही तो गायब सी हो गई है। फिर भी गर्मियों में हमारा परिवार सुराही से ही पानी पीना पसंद करते हैं। रात को बालकनी में भर कर रख देते हैं और पूरे दिन उसका पानी पीते हैं। फ्रिज का पानी कम ही पसंद करते हैं।
हम्म। ये बात
हुँ, क्योंकि उसमें मिलाना भी तो पड़ता है, बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया तो फिर चलो
नहीं, सामान्य भी हो तो वो सच बात है कि जो तरावट वाली बात है, जो गला तर हो जाए जिसको कहते हैं ना सही मायने में, वो तरावट उसी से आती है।
हाँ, हाँ। हाँ। अ, जी, बिल्कुल।
तो ठंडा ज़रूर लगे, लेकिन हमारे साथी इसीलिए लिख रहे हैं कि बचपन में जब हम छुट्टियों में अपने पैतृक गांव आते थे, ट्रेन का सफ़र दो तीन दिन का हुआ करता था, तब हम पानी पीने के लिए सुराही ही साथ में रखते थे। काफ़ी ठंडा पानी हुआ करता था। किसी बड़े स्टेशन के आने पर खाली होने पर सुराही स्टेशन की प्याऊ से वापस भर ली जाती थी। घर में रात को छत पर सोने जाते थे तब भी पानी पीने के लिए भी सुराही पास में रखते थे। मटके का पानी तो अभी पीते हैं, अभी दस दिन पहले नया मटका डाला है, बहुत ठंडा सौंधी खुशबू का पानी रहता है। अब सफ़र में बच्चे सुराही की जगह बोतल रखते हैं, रखना पसंद करते हैं, लेकिन हमें तो अब भी वही सुंदर सुराही वाले दिन याद आते हैं।
हुँ।
अच्छा, बाद में उसमें स्टैंड भी आ जाता था, जिससे कि वो हैंडल से टेढ़ा करो तो वो सुराही इधर उधर लुढ़कती नहीं थी। एक लोहे का स्टैंड आता था, उससे धीरे से गिर पानी भी निकल आता था और फिर वो खड़ी हो जाती थी, उसमें स्प्रिंग लगा होता था।
नहीं, बिल्कुल नहीं। जी, जी। अ, हाँ। हाँ, हाँ और फिर कुछ वो गोल से अ, गोल सा कुछ भूसे का या कुछ कपड़े का भी बना होता था बुआ बुआ जी।
हम्म, उसको चढ़ा देते थे ना।
जी, जी अ, उसको चढ़ा देते थे या फिर अच्छा उसको सँभालना भी उतना ही पड़ता था क्योंकि अ, जब उसमें पानी रखा या कुछ रखा है तो उसको पूरी तरह से ऊपर से अच्छी तरह से ढका हुआ होना चाहिए, ये भी है।
जी। जी। हम्म। जी हाँ।
क्योंकि वो ठंडा होता था तो उसमें डर भी होता था कि आगे-पीछे कहीं कोई चीज़ तो नहीं है, कोई चीज़ तो चिपकी हुई नहीं है।
हम्म, बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ें हैं जो थोड़ी-सी सावधानी की भी जहाँ पर ज़रूरत होती है।
तो अच्छा है ना, हम लोग थोड़े से नाजुक बन के रहते हैं, नाजुक चीज़ों को लेकर चलते हैं तो हमारे में भी नज़ाकत आ जाती है।
हाँ, तो नज़ाकत बिल्कुल नहीं होनी चाहिए।
लेकिन होनी चाहिए कभी-कभी, जैसे अंतराल कभी-कभी होना चाहिए।
उम, हाँ जी, बिल्कुल।
हम्म, तो बहुत सारे साथी जो हैं वो अभी भी घड़े और सुराही का पानी पी रहे हैं और कुछ लोग अभी याद कर रहे हैं कि भाई वो दिन कहाँ चले गए।
हम्म। हाँ, एक और श्रोता ने लिखा है कि हमारे पास आज भी मिट्टी की सुराही और घड़ा भी है। इसके इसके पानी की मिठास की कुछ अलग ही बात है, कुछ ख़ास है और फ्रिज या फ्रिज का पानी पीने के बजाय इसका उपयोग करते हैं और इसका रूप बदल गया है। नल वाली कलशी ये अब जो इस पर हम गीला कपड़ा वगैरह बांध के रखते थे, महिलाओं की एक संस्था है जो हर वर्ष इसे इसे ज़रूरतमंद लोगों में बांटती भी है।
हम्म। जी।
पहले तो रेल बस के सफ़र में भी हम ये लेकर चलते थे, उनका स्थान किसी बिसलेरी नाम की बोतल ने ले लिया है। कुछ इस तरह का इन्होंने लिखा है कि ये हमारे अक्षय तृतीया में।
आजकल बहुत सारी पानी की बोतलें आ गई हैं तरह तरह की और सब लोग सच बात है कि उसको प्रयोग में लाते हैं।
हम्म हम्म
आ, लेकिन इन्होंने लिखा है कि हमारे यहाँ अक्षय तृतीया में इसमें पानी भरकर मंदिरों में दान स्वरूप दिया भी जाता है।
हम्म
तो लोग सच में पहले दान भी करते थे, घड़े हों चाहे सुराही हो, उसके ऊपर सत्तू आदि रख के, सत्तू, कच्चा आम, ककड़ी, ये सब रख के, ताकि जो ज़रूरतमंद लोग हैं जो उतने सक्षम नहीं हैं आर्थिक रूप से, वो भी उनका प्रयोग कर सकें। सुराही मतलब लंबी गर्दन, हमारे साथी लिख रहे हैं, सुराही वाले घड़े मतलब मिट्टी के वो घड़े मतलब पानी ठंडा करने वाले पुराने ज़माने का फ्रिज। थोड़े मिट्टी के बने होते हैं, ठंड ऋतु में बनाए गए मिट्टी के घड़े में पानी बहुत ठंडा होता है, ऐसा माना जाता है। सही भी है, ठंड ऋतु में ये पकाए गए घड़े में बारीक छिद्रों की संख्या ज़्यादा होती है, इसमें से थोड़ा थोड़ा पानी झरता रहता है, बाहरी हवा के संसर्ग में आकर पानी ठंडा बनता है। घड़े बनते और पन, बनते और पकाने की प्रक्रिया मैंने बचपन में देखी है और कुम्हार का निभाड़ा हमारे घर के बाजू में ही था, तो बड़ा अच्छा लगता होगा ना।
हम्म। वो घड़ा और मिट्टी का बड़ा ही प्रसिद्ध है बुआ जी। तो वो कौवे वाली कहानी नहीं याद है जो घड़े में कंकड़ थोड़ा सा पानी रहता है फिर
जी हाँ, क्यों नहीं याद है। घड़े का मुंह छोटा था, पानी उसमें थोड़ा था, मुंह में लाया कंकड़, डाला घड़े के अंदर, है ना, पानी ऊपर आया, पानी कौवे ने प्यास बुझाई।
हाँ। <laughs> फिर धीरे धीरे पानी ऊपर आया और फिर पी लिया। हम्म। जी, एक और श्रोता ने लिखा है कि सुराही का मतलब लंबी गर्दन, सुराही वाले घड़े मतलब मिट्टी के वो घड़े मतलब पानी का ठंडा करने वाला पुराने ज़माने का फ्रिज।
जी।
तो पुराने ज़माने का फ्रिज ही हो गया बुआ जी।
जी।
आजकल वैसे देखा गया है ना बुआ जी कि अलग अलग तरह का जो है वो आने लगा है घड़ा।
जी।
ये आगे लिखते हैं कि ये घड़े मिट्टी के बने हुए होते, ठंडी ऋतु में बनाए गए मिट्टी के घड़े में पानी बहुत ठंडा होता है, ऐसा माना जाता है कि और सही भी है, ठंड रुत में भी पकाए गए घड़े में भी बारीक छिद्रों की संख्या ज़्यादा होती है।
हाँ। बिल्कुल।
हाँ।
वैसे हमारे साथी लिख रहे हैं कि भाई एक थोड़ी सी शिकायत है इनकी, झरोखा में आज Sakhi Saheli कार्यक्रम के लिए विषय में बताया गया था जीवन में अनुशासन, तो अनुशासन ये लिख रहे हैं कि शायद छूट गया है, तो भाई छूट इसलिए गया क्योंकि आज हम लोगों ने घड़े पर ज़्यादा आप लोगों ने ढेर सारे संदेश भेज दिए, तो अब आप लोगों को तो हम सर आंखों पर बैठाते हैं, प्यार करते हैं बहुत, और उसके संग संग आज ये हुआ कि पर्यावरण दिवस भी तो हमने कल कहा था कि हम मनाएँगे रोज़, तो आज पर्यावरण की बात हो गई, बट सावित्री की बात करनी थी, तो ये जब महत्वपूर्ण चीज़ें आती हैं तो अनुशासन थोड़ा सा हम भंग कर लेते हैं, है कि नहीं?
हम्म। जी, जी।
गलत कह रहे हैं?
नहीं।
और अनुशासन पर तो हम चर्चा करते ही रहते हैं और अनुशासन की वजह से ही हम ठीक तीन बजे हाजिर हो जाते हैं और चार बजे आपसे विदा ले लेते हैं।
हम्म।
और हमारे साथी ने ये लिखा है कि मटकी तो अभी भी आसानी मिल, से मिल जाती है, अब तो टोटीदार मटकियाँ मिलने लगी है, परंतु सुराही तो गायब सी हो गई है, फिर भी गर्मियों में हमारा परिवार सुराही से ही पानी पीता है। और हमारे साथी ये लिख रहे हैं कि आ, मतलब सभी को अच्छा लग रहा है, घड़ा ढकने के लिए ढकनी या सकोरा आता था और सुराही के लिए छोटे मुंह की ढक्कन आती थी, वो ज़्यादातर हाथ से छूटकर टूट जाती थी।
हम्म। हाँ, अब वो ढक्कन ही तो है ना, ज़्यादा संभालना पड़ता था उसको, क्योंकि अगर ढक्कन टूट गया तो पता चला सुराही तो बेकार हो गई, फिर उसके ऊपर कपड़ा बांधो।
हाँ जी, नहीं कुछ अब अब लोग तो स्टील की कटोरियाँ वगैरह भी ढकने लगे, गिलास भी ढक दी जाती है, सुराही पर आसानी से ढक जाती है।
हम्म। हाँ, जी, जी। हाँ।
एक बात और कहना चाह रहे थे कि हम लोगों ने सजीव कार्यक्रम किया, हमारे श्रोताओं ने उसे बहुत पसंद किया, पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा लोग व्यूज़ अभी उसके चल रहे हैं, लेकिन हमारे बहुत सारे श्रोता दुखी हैं कि हम नहीं देख सके, तो अभी भी फेसबुक पर वो रखा हुआ है, आप थोड़ा सा ऊपर उसको स्क्रॉल करेंगे तो आपको मिल जाएगा।
हम्म। जी, जी। हाँ।
तीन तारीख को जो विशेष कार्यक्रम हुआ था वो आप पुनः देखिए, बार बार देखिए।
हम्म।
और एक बात और है, हमारे साथी लिख रहे हैं कि एक दिन मेरी बेटी मुझे फ़ोन करके बोल रही थी कि पापा जी आप इतने व्यस्त होने के बाद भी Sakhi Saheli विविध भारती में इतने मैसेज कैसे कर लेते हैं?
हम्म। हम्म। हम्म, ये बहुत आश्चर्य की बात है।
तो आप बताइए आपको क्या जवाब देना है?
नई खुशी, नई ज़िंदगी, नई नई चीज़ें, नई नई जगहें कितनी अच्छी लगती हैं।
हम्म। जी। जी हाँ, इसलिए तो हम कह रहे हैं कि दिल को बेकरार न कीजिए। हम चलते हैं जमुनोत्री, उत्तरकाशी ज़िले में जो है समुद्र तल से 3235 मीटर की ऊंचाई पर स्थित ये स्थान है, जहाँ से जमुना नदी निकलती है। ये देवी यमुना का निवास स्थल भी है, जो चार धामों में से एक है और बहुत प्राचीन है। उत्तरकाशी में स्थित यमुनोत्री देवी यमुना के प्राचीन मंदिर के लिए भी विख्यात है, जहाँ श्रद्धालुओं का आना जाना लगा रहता है।
यमुनोत्री यमुना का शिशु रूप माना जाता है। उत्तरकाशी से लगभग 150 किलोमीटर दूर उत्तर में और ऋषिकेश से 210 किलोमीटर और हरिद्वार से 255 किलोमीटर सड़क मार्ग से जुड़ा है। यहाँ इसकी ऊंचाई जो है बुआ जी वो तीन हज़ार दो सौ तिरासी मीटर की कही जाती है।
हम्म, पुराणों की अगर हम बात करें तो पुराणों में सूर्य तनया भी इन्हें कहा गया है, यानी सूर्य की पुत्री, और भगवान सूर्य की छाया और संज्ञा नाम दो पत्नियों से यमुना यम, शनि देवता तथा वैवस्वत मनु प्रकट हुए थे और इस प्रकार यमुना यमराज और शनिदेव की बहन है।
जी, और भात भ्रातृ द्वितीया भैया दूज भाई दूज पर यमुना के दर्शन और मथुरा में स्नान करने की विशेष पुण्य को बताया गया है। यमुना सर्वप्रथम जल रूप से कालिंद पर्वत पर आई, इसलिए इनका नाम कालिंदी भी है। सप्तर्षि कुंड सप्त सरोवर कालिंद पर्वत के ऊपर ही अवस्थित है। पुराणों के अनुसार यमुनोत्री धाम सकल सिद्धियों को प्रदान करने वाला कहा गया है।
ऐसा भी कहा जाता है कि भगवान श्री कृष्ण की आठ पटरानियों में से एक प्रियतर जो पटरानी थी कालिंदी यमुना भी है। यमुना देवी के भाई शनिदेव अत्यंत प्राचीन मंदिर जो है खरसाली में है।
हम्म, और पुराणों ने इनकी महिमा गाते हुए लिखा है, सर्वलोक के जननी देवी त्वं पापनाशिनी, आवाध्यामि यमुने त्वं श्री कृष्ण भामिनी।
तत्र स्नात्वा च पीत्वा च यमुना तत्र निस्ता। सर्व पाप विनिर्मुक्तः पुण्यात्या सप्तमम कुलम। इसका मतलब क्या है?
हम्म, तो हाँ कि जहाँ से यमुना नदी निकली है वो जो जगह है वो स्नान करने और वहाँ का जल पीने से मनुष्य पाप मुक्त होता है और उसके सात कुल तक पवित्र हो जाते हैं।
जी।
ये कहा जाता है।
जी, पवित्र जल में स्नान करने के बाद खरसाली में श्रद्धालु जो है भगवान शनिदेव के दर्शन करते हैं और यमुनोत्री में सूर्य कुंड दिव्यशिला विष्णु कुंड के स्पर्श और दर्शनों का विशेष महत्व है और यहाँ लोग परम पद को प्राप्त करते हैं, ऐसा कहा जाता है।
जी। जी, एक पौराणिक गाथा के अनुसार ये असित मुनि का निवास था और भूकंप से क्षतिग्रस्त होने के बाद वर्तमान यमुना देवी के मंदिर का जीर्णोद्धार जयपुर की महारानी गुलेरिया ने कहा जाता है कि किया और ये तीर्थ यमुनोत्री हिमनद से पाँच मील नीचे दो वेगवती जलधाराओं के मध्य एक कठोर शैल पर है, जहाँ अद्भुत तप्त जलधाराओं का चट्टान से भभकते के चट्टान से भभकते हुए ओम सदृश ध्वनि के साथ निस्तरण होता है। यानी कि ये जो जगह है वहाँ पर इस तरह का ऐसा लगता है कि इस तरह की ध्वनि जो है वो अपने आप हो रही है।
हम्म जी। ध्वनि हो रही है, स्फुरित हो रही है हाँ।
जी जी।
तो गर्म जल का स्रोत है, वहीं पर मंदिर है शीतोष्ण जल का भी मिलन स्थल भी यमुनोत्री है और यहाँ पर हनुमान चट्टी है, यमुनोत्री तीर्थ जाने का अंतिम मोटर अड्डा कहा जाता है और इसके बाद नारद चट्टी है, फूल चट्टी, जानकी चट्टी से होकर यमुनोत्री तक पैदल मार्ग है। जानकी चट्टी नाम से प्रसिद्ध गाँव में नारायण भगवान का मंदिर भी है और यमुनोत्री से कुछ पहले भैरव घाटी है, जहाँ पर भैरव मंदिर है।
यमुनोत्री को यमुना प्रभव भी कहते हैं। उल्लेखों के अनुसार गंगा यमुना वैमात्रिक बहनें हैं। ऋग्वेद में यमुना का उल्लेख है। बंदरपूंछ के पश्चिम छोर पर यमुनोत्री मंदिर चार धाम यात्रा का पहला पड़ाव है। महाभारत के अनुसार जब पांडव उत्तराखंड के तीर्थ में आए तो पहले यमुनोत्री, तब गंगोत्री, फिर केदारनाथ और बद्रीनाथ जी की ओर बढ़े। यमुनोत्री धार्मिक और ऐतिहासिक दोनों दृष्टि से महत्वपूर्ण है।
हमारी साथी लिख रही कि 2019 में इन्होंने चार धाम की यात्रा की, तब यमुनोत्री गई थी और बहुत मुश्किल यात्रा है। यमुनोत्री जिसे जमनोत्री भी कहा जाता है और जम, यमुना नदी का स्रोत है और देवी यमुना का स्थान है, गढ़वाल हिमालय, यही इन्होंने भी सब कुछ लिखा है, कितनी ऊंचाई पर है, भारत के उत्तराखंड गढ़वाल डिवीज़न में है, उत्तरकाशी जिसके ज़िले के मुख्यालय उत्तरकाशी से लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर की दूरी पर और इन्होंने लिखा है भारत के छोटा चार धाम तीर्थ यात्रा के चार स्थलों में से एक है। यही इन्होंने भी लिखा है, बंदरपूछ की भी इन्होंने बात की है और यमुनोत्री का मुख्य आकर्षण देवी यमुना को समर्पित मंदिर और जानकी चट्टी में पवित्र तापीय झरने हैं जो सात किलोमीटर दूर हैं।
हम्म हम्म। हाँ।
तो अब सात किलोमीटर दूर है तो चला जाएगा।
हम लोग
<laughs> भाई हम घूम रहे हैं यमुनोत्री, जिसे जमुनोत्री भी कहा जाता है, ब्रह्मा कुंड यानी सूर्य कुंड, जिसका तापमान जो है एक सौ पंचानवे डिग्री फ़ारेनहाइट है।
हम्म।
यहाँ ओम ध्वनि निकलती है, ऐसा कहते हैं, ऐसा महसूस होता है और यह एक दिव्य शिला है जहाँ उष्ण जल गौरी कुंड में जाता है।
हम्म।
और यमुनोत्री से चार मील ऊपर दुर्गम पहाड़ी पर सप्तर्षि कुंड है। यहाँ की मान्यता है कि यहाँ सप्तर्षियों ने तप किया था। ये स्थान अति दुर्गम है। यमुनोत्री शीतकाल में पूर्ण रूप से हिमाच्छादित रहता है ये स्थान और मई से अक्टूबर तक श्रद्धालुओं का तांता लगा रहता है।
यानी शुरू हो चुका है।
जी हाँ, आजकल जो लोग जा रहे हैं खूब बता रहे हैं, लोग दर्शन कर रहे हैं।
हम्म आप जा सकते हैं बिल्कुल। जी, चंपासर ग्लेशियर के पास ही ये तीर्थ स्थान बहुत मनोरम है, जो अपनी प्राकृतिक छटा से लोगों को विभोर करता है। कुछ दूर पैदल चलना पड़ता है। वैसे यहाँ टट्टुओं की सवारी भी उपलब्ध है, पालकी भी किराए पर उपलब्ध होती है। और यमुनोत्री मंदिर के कपाट जो हैं वैशाख मास की शुक्ल हाँ अक्षय तृतीया को खोले जाते हैं।
अक्षय तृतीया को। हम्म।
कार्तिक माह में यम द्वितीया को बंद कर दिए जाते हैं।
जी हाँ, और गर्म कुंड यानी सूर्य कुंड में आलू और चावल बांधकर लोग डाल देते हैं पोटली और पक जाता है। श्रद्धालुओं द्वारा यही देवी यमुना को चढ़ाए जाते हैं और प्रसाद के रूप में बांटा जाता है। अप्रैल या मई से नवंबर तक यहाँ पे घूमा जा सकता है। अंग्रेजी, हिंदी और गढ़वाली भाषा यहाँ बोली जाती है। विश्राम गृह और धर्मशालाएं बहुत अच्छी हैं यहाँ पर।
हम्म तो देहरादून में जो जॉली ग्रांट है ये निकटतम हवाई अड्डा है।
हम्म
दूरी यहाँ से 210 किलोमीटर की है। रेल मार्ग संख्या एक ए यानी वन ए से होते हुए ऋषिकेश अंतिम स्टेशन पड़ता है और सड़क मार्ग से अगर जाएं तो ऋषिकेश से बस, कार या टैक्सी द्वारा नरेंद्र नगर होते हुए यमुनोत्री के लिए 228 किलोमीटर की दूरी के बाद फूलचट्टी पहुंचते हैं। यहाँ से माता यमुना के मंदिर की आठ किलोमीटर की चढ़ाई चढ़नी होती है।
हम्म चढ़नी पड़ती है, आठ किलोमीटर चलना पड़ता है।
हाँ वही।
ये बहुत दुर्गम स्थल है वैसे, लेकिन आनंद बहुत आता है।
हाँ बहुत।
जैसा कि जो लोग जा चुके हैं वो बताते हैं कि गर्म सोता है, ठंडे पानी का सोता है, फिर आप उसका मज़ा लीजिए। गर्म सोते जो होते हैं वो वाकई आश्चर्यचकित करते हैं, है तो वह भौगोलिक स्थिति की वजह से होते हैं, लेकिन फिर भी एक आनंददायक स्थिति होती है, है ना?
हम्म। हाँ तो यहाँ पर भी तो जो न, न, कहते हैं ना कि प्रिंट मीडिया, उसमें इस तरह की जो फोटो दिया है यमुना जी की, वो तो देख के बिल्कुल घबरा जाए।
जी। हम्म हम्म।
तो उसमें सुंदर सुंदर अच्छी अच्छी फोटोज हों तो फिर लोग थोड़ा डरे कम।
जी।
ऐसा लगता है कि बड़ा ही दुर्गम स्थान है, तो ऐसा नहीं है।
जी।
जाने के लिए बहुत सारी।
नहीं, हमारे साथी ने लिखा है कि मुश्किल तो है, लेकिन आखिर वो गई ना, तो ऐसे ही हमारे साथियों को जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
ऐसी जगहों पर ज़रूर जाना चाहिए जहां प्राकृतिक चीज़ों का आनंद ले।
हम्म।
और एक बात और है कि यहाँ जाने के बाद फिर हम बात करेंगे पर्यावरण की, और पर्यावरण का कह सकते हैं कि हमने पाँच जून को तो मनाया, लेकिन आज भी वो है और आगे भी यही करेंगे कि जो नीले गगन हो, चाहे वो तेज़ धूप हो, इन सब का आनंद ले।
हम्म। हम्म।
और यहाँ पर जैसे कि अब इतनी तेज़ यहाँ पर धार होती है कि आप सोचेंगे कि यहाँ पर कुछ भी डाल दो तो गायब हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
लेकिन ये छोटी छोटी चीज़ें अगर हम जैसे कागज़ डाल देते हैं या और कुछ डाल देते हैं, प्लास्टिक डाल देते हैं, तो किस तरह से पर्यावरण प्रदूषित हो रहा है और किस तरह से भयावह स्थिति आ रही है, ये हमें सोचना ही पड़ेगा, है ना?
हम्म। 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 हाँ, लेकिन लोग ऐसा नहीं समझते, उन्हें तो ऐसा लगता है अ, हाँ, नहीं।
तो लोग में से हम लोग भी वही हैं। <laughs>
हाँ, बुआ जी कहीं न कहीं हम भी सब शामिल ही हैं एक तरह से क्योंकि अ, जी, बिल्कुल चेतना वाली बात है और जब हम वहाँ जाते हैं तो अ, जिस तरह से हम जगह पे जाते हैं घूमने तो साफ-सुथरा देखते हैं, तो हम कोशिश ये करें कि जब हम वहाँ से लौटें तो उसकी सुंदरता वैसे ही सुंदर रहे, ना कि उसके लिए अलग से किसी को ये व्यवस्था करनी पड़े कि भाई अ, साफ-सफाई और यहाँ से अब पानी की बोतलें हटाई जाएँ अ, प्लास्टिक्स हटाए जाएँ क्योंकि ये जो जगहें होती हैं बुआ जी ये बड़ी मनोरम, बड़ी सुंदर और पहाड़ों पर है तो वहाँ जो अ, हिमाच्छादित जो अ, पहाड़ होते हैं वो बड़े सुंदर लगते हैं।
जी, ज़िम्मेदार हैं, हम सब के लिए चेतने वाली बात है ना? जी। हम्म। जी। सफ़ाई करनी पड़े, हाँ। जी। हाँ। हाँ।
तो उनकी उनकी सुंदरता है वो साफ-सफाई से ही बनी हुई है।
बिल्कुल।
तो ये ना सोचें कि भाई ये प्रकृति में हम डाल के गए हैं और प्रकृति अपने आप से ही इसको साफ-सुथरा कर लेगी, ऐसा नहीं है।
साफ़ कर लेगी। हम्म।
तो अ, बल्कि एक कोई चीज़ लेकर के चलना चाहिए जैसे छोटा बैग वगैरह ले लें कपड़े का, उसमें अगर कोई उम, चीज़ है एक्स्ट्रा है तो आप उसमें डाल लें।
क्योंकि देखो हाँ। जी। हाँ, हाँ। जो भी गंदगी है, कचरा है, वो आप अपने साथ लेकर आइए।
हाँ, वो हुँ।
भाई हम तो बार बार कहते हैं कार्यक्रम में कि अपनी कोई भी वहाँ पर चिन्ह है, निशानी है, कोई भी सामान ना छोड़ कर आए।
हुँ।
जैसे मोबाइल अपनी साथ में लेके आते हैं ना, मोबाइल वगैरह कलेजे से लगा के, वैसे कचरा भी अपने कलेजे से लगा कर लेकर आइए, <laughs> है कि नहीं?
हुँ, हुँ, हुँ।
और वैसे हमारे साथी लिख रही हैं, देखो कि आज के हाईटेक समय में मिट्टी के बर्तन, घड़े, सुराही को कौन पूछता है।
जी, जी, बिल्कुल।
बच्चे भी इन दिनों बर्तनों को हिकारत की नज़र से देखते हैं, पर इसके लिए दोषी हम बड़े ही हैं जिन्होंने कभी बच्चों को बताया नहीं कि मिट्टी के बर्तन हमारे स्वास्थ्य के लिए कितने लाभदायक हैं।
हुँ।
लेकिन एक बात तो है, स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है।
हुँ।
अब हमें सब बता रहा है ये जो इंटरनेट है ना, तो बच्चे भी बहुत समझदार हो गए।
हुँ।
अब तो फिर से बर्तन वगैरह भी आ गए, घड़े कढ़ाई।
हुँ।
लेकिन अब हम जो बात कर रहे हैं कि प्लास्टिक की बोतलों की, ठीक है आप पानी के लिए ले गए, लेकिन जो एक बार पिया और फेंक दिया तो वो ऐसी जगहों पर ना फेंक कर आएँ, क्योंकि वो इकट्ठा होते होते आप देखेंगे कि उसका भी एक पहाड़ बन जाता है, है ना?
हुँ। हाँ, वो इसी वजह से अब ये ऐसा होता चला जा रहा है बुआ जी, क्योंकि इन चीज़ों को जब हम इस्तेमाल करते हैं तो कहीं न कहीं हमको ये लगता है कि भई इनको इस्तेमाल करने में बड़ी आसानी होती है।
जी। हाँ।
हम आसानी से उसको बैग में ले जा सकते हैं और ढक्कन कस के बंद करना है जिससे वो लीक भी नहीं होगा, तोड़-फोड़ का भी चक्कर नहीं है।
जी।
तो ऐसा है कि मतलब सुविधा ज़्यादा हम अपनी देखते हैं और पर्यावरण की जहाँ तक बात है या खुद की सेहत की भी जहाँ तक बात है, तो हम अपनी सुविधाओं के सामने अपनी सेहत का भी ध्यान नहीं रखते, पर्यावरण का भी ध्यान नहीं रखते।
हाँ। जी। हाँ। बिल्कुल सही तुम कह रही हो। ये बात तो बहुत महत्वपूर्ण है कि ये जो प्लास्टिक जो वो सस्ते वाले होते हैं वो हमारी सेहत के लिए कितने नुकसानदेह हैं।
जी। हुँ।
तो अब आप सोचेंगे कि हम क्या करें, ठीक है आप ले जाइए, आपको बहुत सुविधा लग, लग रही है कि हाँ इसमें आराम है, तो उसको वापस अपने साथ ले आएँ। तो जो भी स्थल हैं पर्यावरण की दृष्टि से वो उनको वैसे ही स्वच्छ रखें, सा, साफ सुथरा रखें, नदी में कुछ प्रवाहित ना करें, चाहे वो गंगा दशहरा हो या ना हो।
हुँ।
जब नोत्री घूमने गए हों या कहीं नदी के किनारे बैठे हों, किसी तालाब के किनारे बैठे हों, किसी कुएँ में भी गंदगी डालना हो तो उससे बचें।
हाँ। हाँ। हाँ।
लेकिन बाहर जब आने की बात होती है तो हम जब बहारों का मज़ा लेते हैं और ऐसी जगहों पर जाते हैं तो एक बात और है कि हमने तो कह दिया कि पानी में कुछ ना डालें, लेकिन अक्सर क्या होता है कि किसी पेड़ पर चढ़कर अगर शहद वगैरह लगा है तो हम, और ख़ास तौर से चट्टानों पर कहीं लगा होता है ऐसी जगहों पर, तो बच्चे जो हैं वो कोशिश करते हैं कि उसमें ले लें, उसको तो छेड़ दें या तो मधुमक्खी जो है जानलेवा भी हो जाती है अगर मधुमक्खी का डंक लग जाए और इकट्ठा अगर वो पीछे पड़ जाते हैं।
हुँ। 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 हुँ।
तो यहाँ बताना वैसे डराने के लिए नहीं बता रहे हैं, लेकिन हाँ ये मतलब जानलेवा भी होता है, कई लोगों की मौत भी इसमें हुई है, तो इसको इतने हल्के में ना लें, है ना?
हम्म और पहाड़ों पे तो और ख़ास करके बुआ जी कहते हैं कि सारंग नाम की होती है।
जी। हम्म।
हाँ तो उसका डंक जो होता है बड़ा खतरनाक होता है।
जी।
<laughs> तो वो भी
तो ऐसे ही केवल पंछी कोई दिख गया तो पूरा पेड़ हिला दिया, रात का समय है कि तो उसमें क्या होता है, जो पंछी सो रहे हैं उनकी नींद खराब हो जाती है अक्सर।
हम्म हम्म।
या हम जाते हैं तो हम शोर करते हैं तो ध्वनि प्रदूषण भी जो है वो पूरे वातावरण को जो है प्रदूषित करता है।
जी।
तो ऐसा ना सोचे कि खुली जगह है तो हम चीखने चिल्लाने लगे।
हम्म क्योंकि अगर ऐसी जगह पे पहुँच जाते हैं तो फिर बड़ा कौतूहल भी होता है कि भाई आहा इतनी सुंदर जगह तो सुंदर जगहों को और भी हाँ तो बुआ जी उन, उन जगहों को बहुत ख़ास सुंदर बनाते हैं यही जिनकी आप बात कर रही हैं कि जो वहाँ पर्यावरण में चीज़ें होती हैं या जो सुंदर सुंदर पंछी होते हैं तो इनका भी बड़ा योगदान होता है।
हम्म? जी। तो गीत संगीत से उसका मजा लें ना। जी। जी। हम्म।
तो सभी का बिल्कुल ख्याल रखें और तब उसके बाद फिर जो जहाँ भी जाया जाएगा उसका मज़ा जो होता है वो दुगना होता है।
जी। भाई वो इसलिए दुगना भी करें और आगे आने वाली पीढ़ी के लिए कुछ बचा कर छोड़ के भी तो जाएं। सारा मज़ा अगर हम ले लेंगे तो फिर बचेगा क्या है?
हम्म हम्म।
क्योंकि गंदा अगर हमने किया तो जाहिर है कि कैसे इसी तरीके से जब हम ऐसी जगहों पर जाते हैं जहाँ कहीं बड़ी इमारत है, ऐतिहासिक है, तो वहाँ पर हम कुछ गंदगियाँ करके आते हैं, लिख कर आते हैं दीवारों पर, तो वो सारी चीज़ें जो है इन सब से हमें बचना होगा।
हम्म। जी।
तो जी।
और दी, दीवारों पर ही नहीं बुआ जी पेड़ जो होता है उस पर भी काट के लिख देते हैं।
हम्म। हाँ, वो बहुत ख़तरनाक है और पेड़ों को भी दर्द होता है, ये बराबर वैज्ञानिक रूप से ये बिल्कुल प्रमाणित हो चुका है।
हाँ। जी जी जी।
तो कृपया इस बात का ख्याल रखें, हम आग्रह आपसे करते हैं और विदा लेते हैं।
हाँ सभी को Sangeeta Shrivastava नमस्कार।
और बुआ का नमस्कार।
विविध भारती।